प्रतिभा और आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ अमेजिंग से होम हैक्स और किचन टिप्स प्रिंट्स हम हाउस वाइफ का जादा से जादा टाइम बीता है किचन में और घर को और्गनाइज रखने में तो कुछ ऐसे टिप्स हैं जिनको फॉलो करके हम अपने कामों को थोड़ा कम समय में कर सकते हैं और बहुत सारा पैसा भी बचा सकते हैं और जी जब हम किचन में अलग अलग टाइफ के जैसे मैगई या प врign हो गया या पिप सूफ उखी हो गया इस तरह के पाउचेस बहुत सारे हमें हमारे किचन में आते हैं ग्रॉस्री के साथ तो रखनотों काफी सार सारे । ऑसकते होते ह daí यह सब जया है नाहासом को प्रिश होती है आधी पड़ी रहती है और बॉस हमने गांटर शेल्फ पर यहां बढ़ जाताए है उनको पर यहां पर दिया है आप इसे रबल से भी पांग के रख सकते हैं और इनको रखने के लिए यहां पर यूज कर रहे हूं यह स्ट्रॉबरी का बॉक्स जिसको हम जनरल यूहीं फैंक देते हैं स्ट्रॉबरी खाने के बाद तो बस इसके अंदर सारे पाउचिज आपने देखा 10-12 पाउचिज होंगे यह छोटे-छोटे और बड़े तो सारे के सारे इसके अंदर रख द लखीये सामने रहेंगे तो यूज भी हो सके इन और ईनों के जो पाउचिज है आप उनbird कि जेगा क्लीńsk में इस्तमाल कर सकते हैं और फ्रेंडस हम अपने फ्रेज्ज लगते है विरानन 새 कंटिंग करते हैं और पूरे जोश के साथ करते हैं बिल्कुल चमकाा देते है उस चीज़ को और सीच्छों में उसमें आप देख लीजेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है तो देखें, यहां पर फ्रिज्सों साफ कर लिया, हमने यहां फिर किचन भी साफ कर लेते हैं लेकिन कुछ गल्दियां हम ऐसी कर लेते हैं, कि हमारी जो सफाई होती है, वो विल्कुल बेकार हो जाती है, बहुत जल्दी ही और फ्रिज ऐसी जगा है, जिसमें बहुत सारा फूड आइटम्स रखा जाता है, तो इस तरह से जो यह पाउचेज होते हैं, सौस वगरा के तो इस तरह के गलास में रख देती हूँ, इससे काफी सारा स्पेस बच जाता है, और फ्रिज में हम कितने सारे फूड आइटम्स रखते हैं, तो उससे भी वो स्पिलेज वगरा होती है, दूद रखते हैं, दही रखते हैं, या फिर कुछ भी चीज़े रखते हैं, तो उस और इन फाइल कोवर्स को बिचाने के बाद मैंने सिक्यॉर कर दिया है टेप से, तो जब भी कुछ समान रखूंगी या फिर निकालूंगी तो ये एक जगा से खिसकेंगे नहीं, और अगर आपकी जो फाइल से जादा बड़े हैं, तो आप इनको कट कर सकते हैं, जादा एफट लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी, ये आइडिया कैसा लगा है, कॉमेंट करके जरूर बताइएगा, अब वीडियो यहां तक अच्छा लगा है, तो जरूर से लाइक कर दीजिए, चलिए फ्रेंट बढ़ते हैं, नेक्स्ट टिप की और यहां पर इस तरह कि कॉफी पाउचिस मैं इस्तमाल करती हूँ, क्योंकि कॉफी का जो बड़ा डबल आती हूँ, उसमें बच्चे जो मेरे हैं, वो कभी कभी गीली चम्मस डाल देते हैं, तो पूरा जो कॉफी का कंटेनर है, वो खराब हो जाता है, तो इस वज़े से मैं ये वाले पाउचि पाउच में निकालोंगी और उनको यूज़ करेंगे, और इससे हमारी किचन का में क्लटर भी नहीं प्यालेगा, तो चलिए फ्रेंट देख लेते हैं, यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जब भी हमें कहीं जाना होता है, तो हमें अपनी ड्रेस के साथ मैचिंग एयरिंग्स चाहिए होता है, लेकिन हम कभी कभी मतलब एक दम से हमारे पास या तो नहीं होता है या फिर budget नहीं होता है, तो इस तरह की हूपस सो आपके घर में होते हैं, और परम्स बाहुत ज्यादा पसंद है, लेकिन इनका गोल्डन साथ लुकंड एक लजड़ और होता हाँ, लेकिन पास आप भी हमेंडिकर ही लेत लिए, लिए लन जैने लाइध के सकते हैं फ्रेंट्स था न यह पैसे बचाने वाला डिप आई तिंक आपको अच्छा ही लगा होगा तो चलिए फ्रेंट्स देख लेते हैं यहां पर नेक्स डिप जब भी घर में कोई पार्टी होती है इस तरह कि हम बड़े डेकोरेशन करते हैं जो काफी कॉस्टली आती है बहुत सारे बैलून्स और यह बड़े डेकोरेशन की थी हम मेरी दिवरानी की बेटी का बड़े था पार्टी तो ओवर हो जाती है लेकिन उसके बाद डेकोरेशन का आप क्या करते हैं मुझे कॉमेंट करके बताईएगा तो मैंने तो इसको यूज कर लिया है सारा कुछ उ लाया जाता है और उसी के तरह इनकी जो हवा होती है वो बहुत असानी से और बच्चे भी इस काम में बहुत इंटरस्ट लेते हैं जिस तरह से बड़ पार्टी की डेकोरेशन में बच्चों ने बैलून्स फुलाने में और यह फुलाने में हल्प करी थी सेम उसी तरह से इ इस तरह से यूज कर सकते हैं तो जरूर से रियूज करें इससे आप एंवार्मेंट को क्लीन रखने में भी काफी हेल्प कर सकते हैं तो बच्चों ने यहाँ पे सारी जो इसकी हवा है वो रिलीज कर दी थी और सारे जो हमारी बड़ डेकोरेशन है वो खाली हो गई है बस अब इसकी सब की हवा निकालके और्गनाइज करके रख दूंगी किसी बॉक्स में और अगर आप अगर आप चाहें तो इनको जो हैपी बड़ी की सीक्वेंस होती है एच पहले ए बाद में डबल पी इस तरह से आप और ऑर्गनाइज करके रखेंगे तो जब नेक्स टाइ ही रखिएगा इसके और इसके साथ बस मैंने लगा कि इसको एक काड़ बॉर्ड बॉक्स के अंतर रख दूंगी और और बाकी चीजे भी बहुत सारी बच गई थी बड़े डेकॉरेशन की तो वह भी सब मैंने रख दिया है जैसे यहां पर बहुत सारे बैलून के पैकेट बच गए थे कुछ यूज किये थे कुछ बच गए थे तो वह भी इसके अंतर रख दिया है टेप रख दिया है साथ में जो कैंडल्स है वह भी बच गई थी तो जब नेक्स ताइम यूज करूंगी तो सारी चीजे एक जगा पर रहेंगी तो काफी सारा टाइम बच इसमें मेरी बर्डो रेक्रेशन है और यहां पर यह जो पंप देख रहे हैं यह टब फुलाने वाला पंप है जो स्विमिंग टब होते हैं बच्चों के तो उसको यूज किया था हमने इस बार जो बैलून्स पुलाने के लिए तो आप इसको भी साथ में रखके निकाल देते हैं जिससे पॉलेथिन बिल्कुल बिकार हो जाती है जिसका हम नेक्स ताइम बिल्कुल भी यूज नहीं कर सकते हैं और यहां पर हस्बन से बनाई मंगाई थी मैंने यहां पर डबल साइड़ी टेप और एक दूसरी वाले सिंपल टेप जिनका की घर के डिफर आप इसे करके देखेगा शायद क्यामरा इतना जस्टिफाइड नहीं कर पा रहा है तो आप यह वाला है जरूर से यूज की जिएगा तो आपकी जो यह पॉलेथिन की गाठ है आसाने से खुल जाएगी और आप इस पॉलेथिन को किसी भी काम में इस्तमाल कर सकते हैं तो ब्रेंट्स ये वीडियो आपको पसंद आया हो को तो लाइक और चैनल फीर्स टाइम विजिट केया है तो सब्सक्राइब करना मत भूली रा बाय बाय